Hello students, myself D.K. Jha, chemistry faculty. Today we are going to discuss about aldehyde, ketone and carboxylic acid with complete perspective for board examination, CBSE board examination, 12th board examination. दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हो कि लास्ट लेक्चर तक मैंने Carboxylic Acid के एसिडिटी तक आपको बता दिया था। आज मैं उससे आगे लेकर के आपको चल रहा हूं। वीडियो को आप ध्यान से देखिए। सबसे पहला रिएक्शन हमारे पास है Esterification reaction. Esterification reaction क्या होता है कि एसिड और अल्कोहल मिलकर के एस्टर बनाता है। ये आप देख लो कि ये एसिड है और ये अल्कोहल है, दोनों मिलकर के दे रहा है एस्टर प्लस वाटर। आपके जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि Esterification रिवर्सिबल रिएक्शन है। जनरल कॉन्सेप्ट ये होता है कि जब Esterification रिएक्शन होगा, जनरल कॉन्सेप्ट यह है कि एसिड H plus देगा और बेस OH माइनस देगा। बट इस Esterification रिएक्शन में देखा यह जा रहा है कि OH जो आ रहा है OH माइनस, वो आ रहा है आपको एसिड से, और जो H आ रहा है वो आ रहा है अल्कोहल से। कैसे? अच्छा, इस रिएक्शन का मैकेनिज्म भी NCERT में दिया गया है, इसलिए इसकी पूरी पूरी चांस है, पॉसिबिलिटी है कि आपको CBSE एग्जामिनेशन में लिखने के लिए बोला जा सके। तो मैं एक एक करके एक एक स्टेप आपको समझाते जा रहा हूं। सबसे पहले ये देखो कि कोई भी रिएक्शन जब एसिड और अल्कोहल H plus के प्रेजेंस में रिएक्शन करेगा, H plus के प्रेजेंस में, तो ये दे देगा ester plus water, ester plus water. Mechanism क्या होगा? मैकेनिज्म में आपको एक बात ध्यान पे रखना है कि इसका हर एक स्टेप रिवर्सिबल है। इसका हर एक स्टेप क्या है? रिवर्सिबल। मैं एक एक करके आपको समझा रहा हूं। आप यहां पे देखो, सबसे पहले एसिड है। एसिड में जो हमने H plus लिया हुआ है रिएक्शन के लिए, सबसे पहले H plus आ रहा है आपको अटैक करने के लिए। तो H plus बेटा कहां जाएगा? जहां पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखेगा, और वो देख रहा है कि ये जो R C O O H group है, यहां पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो ये H plus इस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट, मतलब इधर का इलेक्ट्रॉन जाएगा। तो जब H O के साथ बॉन्ड बना रहा है तो जाहिर सी बात है इसका प्रोटॉन ऑक्सीजन पे ट्रांसफर हो गया ना, ऑक्सीजन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज, और ऑक्सीजन क्या हो गया? अनस्टेबल हो गया। ऑक्सीजन अनस्टेबल हो गया। इस कंडीशन में ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन कंपनसेट करने के लिए हाइड्रोजन कार्बन से इलेक्ट्रॉन लेगा, तो ये बॉन्ड ऊपर की तरफ शिफ्ट करेगा, जिससे क्या होगा कि इसका पॉजिटिव चार्ज कंपनसेट हो जाएगा। लेकिन जैसे ये बॉन्ड ऊपर की तरफ जाएगा, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब रोल आता है अल्कोहल का। अल्कोहल में ऑक्सीजन है, अल्कोहल के ऑक्सीजन में दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। इस दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को देखो, जैसे ही कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये इलेक्ट्रॉन पेयर इसके साथ यहां पे बॉन्ड बना रहा है। तो अगले स्टेप में हम क्या देख रहे हैं कि आर सी, जब ये बॉन्ड इधर चला गया तो प्लस चार्ज खत्म हो गया, OH, और ये OH को हमने नीचे लिखा। अब ये ROH के साथ बॉन्ड बना लिया, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन कार्बन के साथ शेयरिंग हो गया है, तो ऑक्सीजन एटम पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव चार्ज आ गया। और ये जो आपको है, ये है टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट। टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट। बेटा एक बात हमेशा ध्यान पे रखना कि अब इस स्टेप में जाकर के प्रोटॉन ट्रांसफर होगा, और प्रोटॉन ट्रांसफर होने का मतलब है कि ये इससे इलेक्ट्रॉन खींच लेगा ऑक्सीजन हाइड्रोजन से, तो ये H plus हो जाएगा, ये H plus यहां से निकलेगा और इस OH पे अटैक कर देगा। जैसे देख रहे हो ये H plus OH पे अटैक किया गया, ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव। ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ रहा है? पॉजिटिव। अब ऑक्सीजन क्या करेगा कि यहां से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, कहां से? कार्बन के पास से, यहां से इलेक्ट्रॉन खींचेगा। अब उस कंडीशन में आप इसको ऐसे लिख सकते हो, उस कंडीशन में कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, फिर ये बॉन्ड शिफ्ट होकर के यहां पे आ जाएगा और ये हो जाएगा डबल बॉन्ड, तो वाटर का लॉस हो गया और ये हो गया <clears throat> carbon, ये ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज, ये यहां से ड्रॉ कर लेगा, तो एक तरह से यहां पे आपका एस्टर बन गया। या दूसरे ढंग से आप देखना चाहो तो इस स्टेप को एक और स्टेप में ये बढ़ाना है हमें, तो ठीक है, ये यहां से गया तो कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, कार्बन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव। अब वो इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपनी तरफ, तो यहां पे ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, या आप यहीं से समझ सकते हो कि ये यहां से खींच लिया तो ये इधर से इलेक्ट्रॉन ड्रॉ कर देगा, ड्रॉ कर देगा, तो उस कंडीशन में ये वाटर बन के बाहर निकल जाएगा। और उस कंडीशन में क्या होगा कि आप यदि ये स्टेप नहीं भी लिखोगे, आप यदि ये स्टेप नहीं भी लिखोगे तो आपका ये चल जाएगा, ये हो जाएगा एस्टर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? एस्टर, एस्टर बन जाएगा। तो एसिड को जब हम अल्कोहल से रिएक्शन करवाते हैं तो एस्टर दे देता है। क्या दे देता है? एस्टर दे देता है। ठीक है, इसको आप नोट करें।
अब हम सेकेंड रिएक्शन देख रहे हैं, फॉर्मेशन ऑफ Anhydride. Anhydride कैसे बनेगा? फॉर्मेशन ऑफ Anhydride. Anhydride बनाने के लिए आप क्या करो कि आप दो मॉलिक्यूल Carboxylic Acid ले लो। आपने लिया आर सी ओ ओ एच और फिर आपने इसका रिएक्शन करवा दिया H O C O R. अब इसको <clears throat> किसी भी एच टू एस ओ फोर से या H plus से कहीं से भी आप इसको हीट कर दो। H पॉजिटिव के साथ आप हीट कर रहे हैं और आप P two O five के साथ भी हीट कर सकते हैं। किसके साथ? P two O five के साथ। तो यहां से क्या हो जाएगा कि वाटर का लॉस हो जाएगा, वाटर का लॉस हो जाएगा and it will give you R C O O C O R, ester दे देगा। क्या दे देगा? एस्टर, एस्टर दे देगा। अब यहां पर जो रोल है, जो वाटर डिहाइड्रेटिंग एजेंट है वो H पॉजिटिव काम कर रहा है। तो मैं यहां पे आपको बता देता हूं कि water dehydrating agent, water dehydrating agent ये कौन होता है, कौन कौन सा हो सकता है? एच टू एस ओ फोर, इसके बारे में मैंने कई बार बता दिया कि ये वाटर डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। H two S O four, H three P O four, this is also water dehydrating agent. PPA polyphosphoric acid, ये भी वाटर डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। P two O five phosphorus pentoxide, this is also water dehydrating agent. And alumina A L two O three, ये भी वाटर डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। तो वाटर डिहाइड्रेटिंग एजेंट बहुत सारे हैं chemistry में। मेनली मैंने कुछ यहां पे आपको बता दिया कि H two S O four, sulphuric acid, phosphoric acid, polyphosphoric acid, P two O five and A L two O three alumina. तो इस टाइप से क्या होता है कि Anhydride बन जाता है। क्या बन जाता है? Anhydride, R C O O C O R. आप इसे नोट करें, नोट कर लो बेटा।
ठीक है, अब हम थर्ड रिएक्शन की तरफ चल रहे हैं। हमारे पास जो रिएक्शन आ रहा है, हमारे पास जो रिएक्शन आ रहा है ये कुछ इस टाइप से है कि अब हमें एसिड का रिएक्शन कराना है PCl5 से, PCl3 से, SOCl2 से। तो आप यहां पे देखिए कि मान लो थर्ड रिएक्शन, थर्ड रिएक्शन में हमें देखना है कि इसको हम रिएक्शन करवाते हैं, एक ही साथ ले लो headline, reaction with, reaction with PCl5, PCl3, SOCl2, RCOOH, RCOOH reacts with PCl5, RCOCl, sorry, RCOOH reacts with PCl3, RCOOH reacts with SOCl2। किससे रिएक्शन कर रहा है? SOCl2 के साथ। बेटा इस तीनों में कॉमन पॉइंट क्या है कि सॉरी, इसमें कॉमन पॉइंट क्या है कि ये दे देगा आपको R C O C L, R C O C L, अच्छा प्लस दे देगा आपको SO2 gas plus HCl, दोनों ये भी गैस है, ये भी गैस है। अच्छा ये दे देगा आपको RCl और ये भी दे देगा RCl। अब दोनों के बाय प्रोडक्ट में डिफरेंस है, PCl5 वाले का और PCl3 वाले का। PCl5 वाले में देगा POCl3 plus HCl और यहां पे देगा H3PO3। अब जरा गौर करके देखना बच्चों कि जब हमने एसिड का रिएक्शन करवाया PCl5, PCl3 and SOCl2 से, तो सॉरी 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 ये भी आपको दे रहा है RCOCl, ये भी दे रहा है आपको R C O C L, sorry extremely sorry, हमने अल्कोहल की, एनीवे हो जाता है कभी कभी। तो आर सी ओ सी एल दे रहा है तीनों में, क्या दे रहा है? आर सी ओ सी एल। और यहां पे बाय प्रोडक्ट क्या दे रहा है? P O C L three H C L, यहां पे एच थ्री पी ओ थ्री। अब गौर करने वाली बात है कि यहां पर जो बाय प्रोडक्ट है वो है एस ओ टू गैस और एच सी एल गैस। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा NCERT में कि व्हिच मेथड इज प्रेफरेबल, कौन सा मेथड प्रेफरेबल है, तो प्रेफरेबल ये है। क्यों है ये मेथड प्रेफरेबल? क्योंकि एस ओ टू गैस और एच सी एल गैस दोनों गैसियस फॉर्म में है, जिसका नेचर क्या है, एस्केपेबल है। तो क्या हो जाएगा कि आर सी ओ सी एल आपको प्योर फॉर्म में मिल जाएगा। तो मैं यहां पे नोट कर देता हूं पॉइंट को कि S O C L two is preferred, S O C L two is preferred then PCl5 and PCl3, because in case of SOCl2, SO2 gas and HCl gas are formed as byproduct, as byproduct which are escapable in nature, which are escapable in nature. तो सवाल क्या उठता है कि जब हमने आर सी ओ ओ एच को PCl5 से कराया, PCl3 से कराया और SOCl2 से कराया, तो तीनों ही कंडीशन में हमारा जो प्रोडक्ट दे रहा है, जो बेटा मेन प्रोडक्ट है वो आर सी ओ सी एल है। लेकिन SOCl2 प्रेफरेबल क्यों है? SOCl2 प्रेफरेबल इसलिए है क्योंकि यहां पे बाय प्रोडक्ट आ रहा है SO2 और HCl गैस, जिसका गैस है स्केप कर जाएगा, स्केप कर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्योर मिल जाएगा। बाकी में तुम्हें क्या करना पड़ेगा, सेपरेशन अलग से लगाना होगा। That means why SOCl2 is preferred then PCl5 and PCl3, because in case of SOCl2, SO2 gas and HCl gas, gas are formed as byproduct which are escapable in nature. आप इसको नोट करें, नोट कर लो आप इसे, ठीक है। अब आप आ जाओ नेक्स्ट रिएक्शन पे।
नेक्स्ट रिएक्शन है हमारे पास reaction with ammonia. Reaction with ammonia, हमने लिया R C O O H plus ammonia gas. तो पहले एसिड और बेस मिलकर के क्या दे देगा, सॉल्ट दे देगा। तो ये दे दिया आपको R C O O minus N H four plus, R C O O minus N H four plus. Further आप इसको हीट कर दो तो वाटर का लॉस हो जाएगा, एच टू ओ चला जाएगा and it will give you R C O N H two. Amide बन रहा है। क्या बन रहा है? एमाइड। बेटा इसको समझने के लिए एक और लाइव एग्जांपल ले लो। Let us suppose कि आपने ले लिया acetic acid C H three C O O H, now react with N H three, तो एन एच थ्री के साथ रिएक्शन कराओ, it will give you C H three C O O minus N H four plus. After heating H two O चला गया, तो it will give you C H three C O N H two, acetamide. Acetamide, ये आपको एसीटामाइड दे रहा है, इसका नाम हो जाएगा अमोनियम एसीटेट। अमोनियम एसीटेट लिखते चले आप, अमोनियम एसीटेट। एक और एग्जांपल ले लो, बेंजोइक एसिड। सपोज कर लो हमने बेंजोइक एसिड लिया, C O O H react with ammonia, ये दे रहा है आपको C O O minus N H four plus. After heating, जब आप इसको हीट करोगे तो वाटर लॉस हो जाएगा और ये दे दिया आपको बेंजामाइड C O N H two, benzamide. तो यहां पे हम यही देखे हैं कि इसको हम रिएक्शन करा रहे हैं अमोनिया के साथ। अच्छा, इसका नाम हो जाएगा अमोनियम बेंजोएट।
Ammonium benzoate. मान लो cbse exam में पूछता है तो लैंग्वेज आप कैसे लिखोगे कि when benzoic acid reacts with ammonia it will form ammonium benzoate. After heating water is lost and finally benzamide is the final product. ऐसे लैंग्वेज लिखना तो आसान है, आप लिख सकते हो, नोट डाउन। ठीक है, इसका एक और एग्जांपल ले लो आप, इसका एक और एग्जांपल ले लो। जैसे हम थैलिक एसिड ले लेते हैं, नोमेनक्लेचर में लास्ट क्लास में बताए थे ना, और उसको आप अमोनिया के साथ रिएक्शन करा करके देखो। जैसे बेटा हमने ले लिया phthalic acid, COOH, COOH, now react with ammonia. Excess ले लो, एक्सेस लिख देता हूं या 2 लिख लो। It will give you COO minus NH4 plus, COO minus NH4 plus, COO minus NH4 plus. अच्छा सॉरी, एक बात ध्यान रखना कि ये रिवर्सिबल स्टेप है। ये बन गया आपका COO minus NH4 plus, ammonium phthalate, ammonium phthalate. अब आप इसको हीट कर दो, हीट कर दो तो ये दे देगा आपका, ऊपर से आ जाएगा CONH2 और नीचे में भी हो जाएगा CONH2, 2H2O का लॉस हो जाएगा। देखो गौर करके, 2H2O का लॉस हो जाएगा और ये बन गया थैलामाइड। 2H2O का लॉस हो गया और ये बन गया आपका थैलामाइड, थैलामाइड। अब आप इसको हीट करो, स्ट्रांगली हीटिंग, तो अमोनिया का लॉस हो जाएगा। किसका लॉस हो जाएगा? अमोनिया का। और ये आपको दे देगा CO CO NH। देख लो अमोनिया का लॉस हो गया और ये दे दिया CO CONH phthalimide, phthalimide.
थैलीमाइड। तो फिर से हम इस रिएक्शन को समझ लेते हैं कि हमने थैलिक एसिड ले लिया, अमोनिया के साथ रिएक्शन कराने के बाद एक्सेस लिख लो, टू एन एच थ्री लिख लो, कोई गल नहीं, ये बन गया C O minus N H four plus, C O minus N H four plus. That means कि अमोनियम थैलेट बन रहा है। हीट करने पे यहां से एच टू ओ निकलेगा, यहां से एच टू ओ निकलेगा, तो टू एच टू ओ का लॉस हो गया, बन गया C O N H two, C O N H two, phthalimide. फिर इसको स्ट्रांगली हीट कर दो, अब अमोनिया का लॉस हो जाएगा तो बन जाएगा थैलीमाइड। आप इसे नोट करें थैलीमाइड को। चलो अब रिएक्शन नंबर ले लो फाइव। रिएक्शन नंबर फाइव में क्या है कि reduction reaction, reduction reaction, reduction reaction में हमने ले लिया आर सी ओ ओ एच और इसको हमने रिएक्शन करवा दिया L I A L H four, और सेकेंड में ले लो वाटर, L I L H four और वाटर ले लो आप, वाटर ले लो या एच थ्री ओ पॉजिटिव ले लो, और इसके जगह पे आप बी टू एच सिक्स ले सकते हो। तो ये बन जाएगा, मैं काफी सारी चीज इसमें बता रहा हूं, R C H two O H. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे ये है कि N A B H four does not give this reaction, N A B H four does not give this reaction, one point. Second point, diborane की बात कर लो, B two H six is better reagent here, better reagent in this reaction, B two H six is better reagent in this reaction. Second point आप नोट कर लो।
Third point, B2H6 does not reduce, B2H6 does not reduce ester, nitro, halo, halogen etcetera. तो यहां पे हमने क्या क्या चीज सीखा? रिडक्शन रिएक्शन में R C O O H, L I L H four या बी टू एच सिक्स, दोनों में से आपको एक ले सकते हैं। रिएक्शन करने के बाद L I L H four reaction करने के बाद ये आपको दे रहा है, सेकेंड स्टेप एच थ्री ओ पॉजिटिव ले लो, ये दे रहा है primary alcohol, primary alcohol. NaBH4 does not give this reaction, NaBH4 ये रिएक्शन नहीं दे रहा है, नहीं दे सकता, उसकी इतनी औकात नहीं है। B2H6 is better reagent for this reaction, but B2H6 इसी टाइप से नाइट्रो का या एस्टर का या हेलोजन कंपाउंड का रिडक्शन नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। ठीक है, अब नेक्स्ट नोट कर लिया आपने, नोट कर लो। अब आप ले लो सिक्स्थ रिएक्शन, डी कार्बोजी डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। ये क्या होता है कि एसिड को हम सोडा लाइम के साथ रिएक्शन करवा देते हैं और CO2 ग्रुप का लॉस हो जाता है और अल्केन बन जाता है। तो RCOOH इसको रिएक्शन करवा दो आप, NaOH प्लस CaO, ये दे देगा RH प्लस Na2CO3, RH plus Na2CO3। Okay, seventh reaction लिखो, हेल Volhard जेलिंस्की reaction, Hell Volhard Zelinsky reaction मतलब हो गया HVZ reaction, HVZ reaction. ये क्या कह रहा है कि आप R C H two C O O H ले लो और इसको आप रिएक्शन करवा दो X two in presence of red phosphorus, red phosphorus, red phosphorus. X equal to यहां पे सिर्फ क्लोरीन या ब्रोमीन होगा, X इक्वल टू यहां पे सिर्फ क्लोरीन या ब्रोमीन होगा। और ये क्या करेगा कि अल्फा पोजीशन पर से हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा and it will give you R C H C L C O O H, alpha halo acid बन जाएगा, अल्फा हेलो एसिड। ठीक है बच्चों, लिख लिए अल्फा हेलो एसिड्स। चलो हम टॉपिक को आगे ले चलते हैं। अब हमारे पास रिएक्शन है रिंग सब्स्टिट्यूशन। रिंग सब्स्टिट्यूशन, मान लो आपके पास बेंजोइक एसिड है और इसमें भी ए रिएक्शन जो है ये Nitration है, Nitration. आप लोगों को पता होगा कि जो CARBOXYLIC ACID है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन ड्राइंग है। इलेक्ट्रॉन ड्राइंग है तो इसका नेचर क्या हो जाएगा, मेटा डायरेक्टिंग। इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा मेटा डायरेक्टिंग। तो जब आप इसको conc H N O three plus conc H two S O four से रिएक्शन कराओगे तो मेटा पोजीशन पर जाकर के C O O H N O two group लग जाएगा। कहां पे लग जाएगा, मेटा पोजीशन पे लग जाएगा और नाम हो जाएगा मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड।
Meta nitro benzoic acid, ninth reaction, meta nitro benzoic acid. अब ले लो Bromination रिएक्शन, या ऐसे लिखो reaction with Br2 in presence of FeBr3। तो आपने ले लिया Carboxylic Acid और इसको हमने रिएक्शन करवा दिया Br2 in presence of FeBr3, तो ये मेटा पोजीशन पे चला जाएगा। यहां पे COOH है, यहां पे Br है। It will give you meta bromo benzoic acid, meta bromo benzoic acid. Note कर ले आप इसे, ठीक है बच्चों, आपने यहां तक नोट कर लिया। तो aldehyde ketone carboxylic acid का total reaction, preparation and properties आपका फिनिश हो गया। एवं उनके हमने बीच का इंटेक्स्ट क्वेश्चन भी सारा करा दिया। अगले लेक्चर में मैं आपको इस चैप्टर के जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, NCERT के बैक एक्सरसाइज है, वो आपको कराऊंगा, ठीक है। तो आप अभी तक यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कि कहीं वो भी पीछे ना रह जाए, ठीक है। और आपको हमेशा अपडेट मिलता रहेगा। neet और iitjee के लिए आज से फ्रेश लेक्चर, बच्चों का ये आ रहा था, बार बार रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर हमने यहाँ से कोचिंग की, वहां से कोचिंग की, यहाँ से पढ़ाई किया, वहां से पढ़ाई किया, हम भूल गए, कुछ भी कारण हो, ठीक है, मैं इसके पीछे नहीं जाता हूं। आज से neet और iitjee का बच्चों की डिमांड है कि सर आप फर्स्ट चैप्टर मोल कॉन्सेप्ट से पढ़ाना शुरू कर दो। आज से वो वीडियो भी लगातार मिलना शुरू हो जाएगा। तो आपके जो भी नोन होंगे जो neet और आईआईटी की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, भले वो कहीं भी पढ़ ले, पढ़ रहे हों, वो यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं, ग्रुप में आकर के क्वेरी कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank for your nice cooperation. Okay, bye bye bye.